तो भाई साहब, आपने भी ऐसी बहुत सारी मूवीज देखी होंगी जिसमें किलर लड़कियों को मारता है। पर आज की मूवी में ये जो किलर है, भाई साहब, इसे किलर ना कह करके अगर आप हवसी किलर कहें तो ज़्यादा सही रहेगा। और इसकी फैंटेसी लड़कियों को मारने की नहीं, बल्कि उनके साथ अलग अलग तरीकों से गलत करने की है। और भाई साहब, इसकी फैंटेसीज देख करके एक पल के लिए आप भी शौक हो जाओगे। तो मूवी में एंड तक बने रहिएगा, आपको काफ़ी मज़ा आने वाला है। मूवी को डाउनलोड कैसे करना है ये मैं आपको थोड़ा सा आगे बताऊँगा। खैर, मूवी का नाम है द HOSPITAL और ये रिलीज हुई थी ईयर 2013 में। तो मूवी स्टार्ट होती है और हमें कुछ लड़कियां दिखाई जाती हैं जिनकी कार अनफॉर्चुनेटली एक गलत जगह पर खराब हो गई है और उनके फोन में नेटवर्क भी नहीं आ रहा है, तो वो आसपास हेल्प ढूंढ रही हैं। और इसी बीच हमें एक काफी मोटा सा पर्सन, दोस्तों इसका नाम स्टैनली है, ये दिखाया जाता है। और ये उन्हें देखते ही सबसे पहले उन पर हमला कर देता है और एक एक करके उन्हें अपने हॉस्पिटल के अंदर ले जाता है। और यहाँ पर वो उन सभी लड़कियों के साथ अलग अलग तरीके से और अलग अलग फैंटेसीज को अंजाम देते हुए उनके साथ गपागप करता है। खैर, सीन यहीं पर कट हो जाता है और हमें दिखाई जाती है बैथ नाम की एक लड़की जो कि एक जर्नलिस्ट है और अभी अभी ही एक दूसरी सिटी में आई है। यहाँ पर वो जिस होटल में स्टे करती है वहाँ की ओनर उससे पूछती है क्या तुम जर्नलिस्ट हो, जिस पर वो बताती है कि हाँ मैं जर्नलिस्ट हूँ और मैं एक हॉस्पिटल पर रिसर्च करने आई हूँ। दोस्तों ये उसी हॉस्पिटल की बात कर रही है जिसे अभी आपने देखा था। ये बात सुन करके वहाँ बैठे सभी लोगों की फटके चौसठ हो जाती है, क्योंकि वहाँ से बहुत सारी लड़कियां गायब हुई हैं तो इन लोगों को ये लगता है कि शायद वहाँ पर कुछ हॉरर वाला सीन है। तो सभी के सभी लोग उसे इस काम के लिए मना करते हैं, परंतु जैसे हर मूवी में होता है कि एक्ट्रेस को लकड़ी लेनी ही होती है तो वो कहाँ किसी की सुनती है, ठीक ऐसा ही होता है बेथ के साथ, उसे लकड़ी लेनी ही थी, जिस वजह से वो उनकी बात ना मान करके सीधा चली जाती है। खैर, यहाँ पर उसकी मुलाकात स्टैनली से होती है, तो स्टैनली अपने आप को इंट्रोड्यूस करते हुए पहले तो अपना नाम बताता है, जिसके बाद वो बताता है कि मैं इस हॉस्पिटल का केयर टेकर हूँ। और यहाँ पर हम देखते हैं कहीं ना कहीं स्टैनली बेथ को अपने जैसा ही देखकर उससे अट्रैक्ट हो गया था और अच्छा मौका देख करके वो उससे भी मारकर बेहोश कर देता है और उसके साथ वहीं पर रगड़ करके पेलन कार्यक्रम करने लग जाता है। लेकिन यहाँ पर हम देखते हैं बेथ को पसंद करने की वजह से वो उसे मारता नहीं, बल्कि अगली बार पेलम पाली के लिए उसे अपने साथ रख लेता है। खैर, सीन यहीं पर कट हो जाता है और अगले सीन में हमें क्रिस्टा दिखाई जाती है। दोस्तों क्रिस्टा जो है वो एक हॉरर शो को देख रही थी और यहाँ पर ये जो हॉरर शो है इसका सीन कुछ इस तरह से है कि ये लोग बताई गई कुछ ऐसी हॉन्टेड प्लेस में जाते हैं जहाँ पर ये अपनी ऑडियंस को भी साथ ले जाते हैं और वहां जाकर के ये सभी लोग पता करते हैं कि वहां पर एक्चुअल में भी ऐसा कुछ हॉरर वाला सीन है कि बस ये लोग बांधते ही रहते हैं। तो यहाँ पर ये होस्ट अपनी ऑडियंस से बोलता है कि अगर आप भी चलना चाहते हैं तो जल्दी से जल्दी टिकट बुक कर लें। तो क्रिस्टा भी टिकट बुक कर लेती है और फॉर्चुनेटली फॉर्चुनेटली नहीं अनफॉर्चुनेटली वो सेलेक्ट हो जाती है, जिसके कुछ समय के बाद ये सभी के सभी लोग उस हॉस्पिटल में पहुंच भी जाते हैं। और यहाँ पर हम देखते हैं वो जो होस्ट होता है वो अपने साथ एक और बंदे को लाया था। दोस्तों इस बंदे का नाम जैक है और यहाँ पर इन दोनों ने ही प्लानिंग कर रखी है कि ये लोग इन लड़कियों को बहुत ज्यादा डराएंगे, क्योंकि जो इनका शो है वो हॉन्टेड वाला है ना भाई साहब, तो अगर उसमें हॉन्टेड होगा ही नहीं तो लोगों को मजा कैसे आएगा।
और ये दोनों जो हैं, ये ऑलरेडी किसी भी हॉन्टेड चीज़ में नहीं मानते हैं। बस अपने शो को चलाने के लिए ये जानबूझ करके हॉन्टेड जैसी चीज़ों को खुद ही क्रिएट करते हैं और ये काम ये लोग इस हॉस्पिटल में भी करेंगे और इन लड़कियों को डरा करके अपने शो को सुपर डुपर हिट बनाएँगे, जिसकी तैयारी भी इन लोगों ने कर ली है। और यहाँ पर हम देख पाते हैं कि क्रिस्टा के साथ साथ वहाँ पर कुछ और भी लड़कियाँ हैं, जो कि क्रिस्टा की तरह ही टिकट बुक करके यहाँ पर आई हैं। खैर, वो जो होस्ट था, इन सभी लोगों को हॉस्पिटल के बारे में बता रहा था कि तभी उसकी नज़र पड़ती है स्टैनली पर। तो स्टैनली अपने आप को इंट्रोड्यूस करते हुए बताता है कि वो इस हॉस्पिटल का केयर टेकर है। खैर, यहीं पर हम एक लड़की को भी देख पाते हैं, जो कहीं ना कहीं शायद जैक को देने के प्लान में थी, क्योंकि उसके इशारों से देख करके पता चल रहा था कि इनका घुसड़न कार्यक्रम अभी जल्दी में ही होने वाला है। खैर, स्टैनली का यहाँ पर कोई काम नहीं है तो यहाँ से वापस चला जाता है और हम देख पाते हैं वो कहीं और नहीं, बल्कि बैथ के पास जाता है। और भाई साहब, बेथ की ऐसी हालत करके रखी है ना कि मैं तुम्हें दिखा नहीं सकता। और यहाँ पर वो उसे नंगू पुंगू हालत में ही पूछता है कि इस बार क्या तुम प्यार से दोगी? अगर तुम प्यार से दो तो प्यार से लूँगा, वरना नहीं दोगी तो ज़बरदस्ती लूँगा। और जब बेथ उसे मना करती है तो भाई साहब वो लेता तो ही है, बस ज़बरदस्ती लेता है। और यहीं पर दूसरी तरफ़ हम इन दोनों लबड़चिंटों को देखते हैं, जो भाई साहब फालतू की ही बातें यहाँ पर पेले पड़े हैं कि हमें यहाँ पर अलग अलग तरह की चीज़ें दिखाई दे रही हैं अलग अलग तरह के गोश्त हैं, लिमड़ा थिमड़ा, अदरक लहसुन पुदीना। भाई साहब इस चीज़ से कुछ होता तो नहीं है, लेकिन इस बंदी की ज़रूर फट जाती है। आ, अभी तो बस इतनी सी ही फटी है, वो भी डरने की वजह से। बाकी का ये अभी फड़वाएँगी, क्योंकि हम देख पा रहे हैं कि ये क्रिस्टा को बता रही है कि मुझे जैक बहुत ज़्यादा पसंद है और एक बार तो मुझे उसके घोड़े की सवारी करनी ही करनी है। अब बस मेरे लिए तुम दूध की पन्नी का या फिर एक छोटे से निरोध का जुगाड़ कर दो, ताकि मेरी भी पूरी हो जाए मन्नत और एक बार देख लूँ मैं पास से जन्नत। खैर, यहीं पर हमें हॉस्पिटल के बाहर का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पर एक हौसी लड़की खड़ी थी, क्योंकि उसे किसी ने पैसे दे के बुलाया था गपागप करने के लिए। और वो बंदा जब अपना हथियार खोल करके बिल्कुल रेडी था कि इतने में ही वहाँ पर स्टैनली आ जाता है और भाई साहब उसके खड़े तंबू पर तो पानी ही फिर गया, जिसके बाद वो उस बंदी को भी वहीं पटक के पेलता है और उसके बाद उसे भी निपटा देता है। और इसके अगले सीन में भाई साहब हम क्या देखते हैं कि हम इस सीन में बिज़ी क्या हो गए। दूसरी तरफ़ उस बंदी ने जैक के साथ अपना गड्ढा खुदवा लिया है और वो अपने गड्ढे की पोछा पाछी करके वापस अपने रूम में जा रही है कि तभी उसे कोई आवाज़ सुनाई देती है और उस आवाज़ को फॉलो करते करते वो एक रूम में पहुँच गई, जहाँ पर ऑलरेडी स्टैनली मौजूद था। पहले तो वो उसके सर पर देता है रॉड रॉड देता है सर पर, जिसके बाद वो उसके पीछे देता है। खैर, अच्छे से ठोकने पेलने के बाद जब उसका मूड भर जाता है, उसके बाद वो उसे भी निपटा देता है। जिसके अगली सुबह हम देख पाते हैं स्टैनली उसी का ब्लड साफ़ कर रहा होता है तो ये लड़कियाँ उसे देख लेती हैं, जिस पर वो कहता है कि अरे अरे रुआवजा गिर गया था। जिसके बाद वो लड़कियाँ भी इस बात पर ध्यान नहीं देती, पर इन्हें पता चल जाता है कि एक लड़की इनमें से मिसिंग है। तो ये सभी के सभी लोग ग्रुप बना करके इसे ढूँढने लगते हैं और जब ये लोग होस्ट के साथ ऊपर वाले फ्लोर में जाते हैं तो यहाँ पर अचानक से वहाँ के खिड़की दरवाजे वगैरह हिलने लग जाते हैं, जिससे भाई साहब इनकी फटके चार हो गई। यहाँ पर ये सभी लोग बिज़ी हैं उसे ढूँढने में तो अपना स्टैनली सोचता है कि चलो खाली बैठने से क्या ही होगा, चलो एक राउंड और पेल देते हैं। जिसके बाद वो जाता है वापस बैत के पास, इतने में ही उसे कुछ लड़कियों की आवाज़ सुनाई देने लगती है।
जिस पर उसकी झाड़ियाँ फायर हो जाती हैं और वो गुस्से में जाकर के ऊपर उन सभी लोगों को सुनाने लगता है कि ढंग से पेलने में नहीं देते तुम लोग। पर यहाँ ऊपर आकर के उसे पता चलता है कि भाई साहब कोई लड़की तो चीखी ही नहीं, मतलब कौन चीखी थी, मेरी भी फट रही है यार, पता नहीं कौन चीखी थी। और यहीं पर दूसरी तरफ हम बैथ को देखते हैं जिसे होश आ जाता है और वो वहां से भागने की कोशिश करती है तो अचानक से दो लड़कियों की सोल आकर के उसकी हेल्प करती हैं। दोस्तों हम आपको क्लियर कर दें कि ये उन्हीं लड़कियों में से एक है जिनके साथ स्टैनली ने कभी ना कभी कुछ गलत किया था। खैर स्टैनली जब वापस लौट करके आ रहा था तभी उसकी नजर पड़ती है एक लड़की पर। तो यहाँ पर स्टैनली अपनी हवस मिटाने के लिए उसे देखकर हिलाने लगता है। तो वो लड़की भी उसे नोटिस कर लेती है, जिसके बाद स्टैनली उसके साथ भी गलत करके निपटाने के लिए उसके पीछे पीछे भागता है। वो लड़की भागते भागते सीधा पहुंचती है जैक के पास और यहाँ जाकर के स्टैनली के बारे में बता देती है। इतने में ही हम देखते हैं कि उस शो का जो होस्ट था वो आकर के उस लड़की को पीछे से मार देता है और यहाँ जाकर के हमें क्लियर हुआ कि ये सभी के सभी आपस में मिले हुए हैं। एक्चुअल में दोस्तों इन दोनों का एक हॉरर शो तो था ही, इसके साथ साथ ये लोग लड़कियों को पकड़ करके उनके साथ गंदी गंदी हरकतें करने के बाद उनकी वीडियो बनाते हैं, जिसके बाद वो उन वीडियोस को सेल करते हैं और यही इनका काम यहाँ पर चलता है। और यहाँ पर इस डायरेक्टर ने जिस लड़की को मारा है ये लोग इसे खींच करके नीचे बेसमेंट में ले जाते हैं और एक बार फिर से उसके साथ गंदी संदी हरकतें करके उसे मार देते हैं, जिसके बाद वो स्टैनली को बुलाते हैं और उससे कहते हैं कि इस लाश को वो ठिकाने लगा दें। अब भाई साहब स्टैनली को तो तुम जानते ही हो, एक नंबर का हवसी, पर भाई साहब जो उसकी हवस है उसे हवस नहीं कहते हैं, वो तो कुछ और ही है। क्योंकि यहाँ पर हम देखते हैं स्टैनली जो कि उस मरी हुई बंदी की बॉडी के साथ ही गंदी हरकतें करना स्टार्ट कर देता है और ना सिर्फ स्टार्ट करता है, वो उन सभी गंदी हरकतों को अंजाम देता है जिसके बारे में शायद तुम सोच भी नहीं सकते। इतने में ही बेथ जो कि वहां से रिलीज हो गई थी और छुपी बैठी थी, वो एक रॉड की हेल्प से स्टैनली को मारकर वहां से भाग जाती है और यहाँ से सीधा जाती है पुलिस स्टेशन और पुलिस स्टेशन जाकर के अपने ऊपर बीती हुई सारी बातें उससे बता देती है। और यहीं पर दूसरी तरफ हॉस्पिटल में छुपी हुई एक लड़की ने अपने भाई को कॉल कर दिया था जो कि सीधा हॉस्पिटल की तरफ आ रहा था और ये बात इन दोनों को भी पता चल जाती है और ये बात सुनते ही इनकी फटके हाथ में आ गई। खैर कुछ देर के बाद वहां पर एक पुलिस ऑफिसर भी आ जाता है, पर जैक उनके सामने ऐसे प्रिटेंड करता है कि वो भी यहाँ पर कुछ रिसर्च वगैरह करने के लिए आया है। लेकिन इसी बीच हम देखते हैं कि पुलिस ऑफिसर को एक लड़की दिखाई दे रही थी जो कि जैक को नहीं दिखाई दे रही थी। अब तक पुलिस ऑफिसर को भी उस बंदे पर शक हो गया था, पर वो जैसे ही उसे गन पॉइंट पर ले पाता इससे पहले ही पीछे से स्टैनली आकर उसे बेहोश कर देता है। और भाई साहब स्टैनली की हवस ने तो इस बार अति ही कर दी। वो ये डिसाइड करता है कि इस बार वो पुलिस ऑफिसर की बॉडी के साथ वो सारी गंदी हरकतें करेगा जो उन लड़कियों के साथ करता था। छी, क्या ही चलता है इसके दिमाग में। यहाँ पर क्रिस्टा और उसकी एक फ्रेंड किसी तरह से अपने आप को आजाद करके भाग ही रहे थे कि इतने में ही उनके सामने एक पुलिस ऑफिसर आ जाती है। अब पुलिस ऑफिसर को अपने सामने देख करके उनकी जान में जान आई। इतने में ही वहाँ पर वो दोनों भी आ जाते हैं तो पुलिस ऑफिसर उन्हें गन पॉइंट करते हुए कहती है कि तुम लोग आखिर यहाँ पर चला क्या रहे हो, जिस पर वो दोनों बोलते हैं कि नहीं, कुछ भी नहीं, ये दोनों लड़कियाँ पागल हैं, बस हम लोग तो इन्हें ही पकड़ रहे थे। लेकिन यहाँ पर वो लड़कियाँ उन दोनों के बारे में सब कुछ सच सच बताने लगती हैं कि इतने में ही वो पुलिस ऑफिसर क्रिस्टा की फ्रेंड को मार देती है। और यहाँ पर हमें पता चला कि वो पुलिस ऑफिसर भी उनके साथ मिली हुई है। मतलब भाई साहब, तुम देख रहे हो मूवी की स्टार्टिंग तक तो हम यही समझते थे कि ये स्टैनली के अकेले का काम है, पर ऐसा नहीं है, इन्होंने तो पूरी टीम वर्क बैठा रखी है। इसके बाद वो पुलिस ऑफिसर उन्हें पहले तो धर कर आती है कि तुम लोग दिन भर बैठ के यहाँ पर बस हिलाते ही रहते हो क्या? तुम्हारे सामने से एक लड़की उठ करके पुलिस स्टेशन चली गई और उसने वहाँ पर सब कुछ बता दिया। ये तो चलो ठीक है कि मैं सही टाइम पर आ गई और सारी सिचुएशन संभाल ली। यहाँ पर वो दोनों ही स्टैनली की शिकायत करते हैं और बताते हैं कि स्टैनली तो दिन भर बस हवस में ही चूर रहता है और इन्हीं की लापरवाही की वजह से वो बंदी भागी होगी। खैर, इसके बाद वो दोनों ही वहाँ से चले जाते हैं और इतने में ही हम देखते हैं कि उस लड़की ने जिसने अपने भाई को फोन किया था, उसका भाई यहाँ पर आ चुका है। वो भी अपनी वाइफ के साथ में आया था तो वो आते ही स्टैनली पर अटैक कर देता है। परंतु भाई साहब, स्टैनली अपने सुमो से कम है क्या? वो उसे नाली में घुसेड़ घुसेड़ के मारता है और इसके बाद उसकी ही वाइफ को पकड़ के वहीं पर पेलने लग जाता है। खैर, यहाँ तक तो मूवी थोड़ी बहुत मुझे ठीक लगी, परंतु मूवी के एंडिंग में तो भाई साहब इन्होंने मूवी की ही पलटा के ले ली, वो भी बिना सरसों का तेल लगाए। क्योंकि हम देखते हैं मूवी के एंडिंग में जब ये सभी लोग अपना अपना मसरूफ थे मतलब सभी अपना एंजॉय कर रहे थे, कि इतने में ही कुछ सोल्स वहाँ पर आकर के इनकी लंका लगा देती हैं। और ये वही सोल्स थी जिनके साथ आज से पहले स्टैनली ने गलत किया था। और मूवी के एंडिंग में हम देखते हैं कि उन सोल्स ने इन्हें मारपीट के बराबर कर दिया है और आखिर में बस क्रिस्टा ही बसती है, जो कि वहाँ से जा रही है। और इसी के साथ मूवी की बिल्कुल मैया दैया करते हुए एंडिंग हो जाती है। खैर, मूवी आपको कैसे लगी हमें नीचे comment में ज़रूर बताना। ऐसी ही और भी ज़्यादा तगड़ी तगड़ी मूवीज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। मुझसे बात वगैरह करना चाहते हैं, मुझे देखना चाहते हैं तो इंस्टाग्राम पर फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। मेरी insta आईडी वो देखो स्क्रीन पर दिख रही है। और यूज़र नेम बता दूँ, आपका शिवाय। जी हाँ सिर्फ़ आपका शिवाय। अगर लिंक चाहते हो तो नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। और हाँ मूवी डाउनलोड कैसे करोगे तो वो भी सुन लो। डिस्क्रिप्शन में जाओ, वहाँ पर मेरे telegram चैनल का लिंक दिया है, उस पर क्लिक करके उसे ज्वाइन कर लो और वहाँ पर आने वाली सभी मूवीज़ के लिंक एंजॉय करो। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you, bye bye, दुआओं में याद रखना।